Hi students, good morning, good morning to all of you. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे और आपका एग्ज़ाम भी अच्छा से जा रहा होगा। अभी आपको जो आने वाला एग्ज़ाम है वो है आपका मैथ्स का एग्ज़ाम, प्री टेस्ट का, कामरूप डिस्ट्रिक्ट मेट्रो। और ये जो आपका टेस्ट पेपर है वो आपको बहुत हेल्प मिलेगा, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन सबको बहुत सारे देखने को मिलेगा। जैसे कि आपको पता है, इससे पहले मैं नौगांव का एक और वीडियो दे चुका हूँ, पार्ट वन, ये पार्ट टू है नौगांव का, वो नहीं देखे तो देख लीजिए। उससे पहले मैंने ग्वालपाड़ा का भी, सॉरी ग्वालपाड़ा नहीं, गोलाघाट का एक दिया हूँ। गोलाघाट में टोटल तीन वीडियोस दिया हूँ। अगर आप तीनों देख लेते हैं और यहाँ से नौगांव से तीनों देख लेते हैं तो ऑलमोस्ट ये सिर्फ और सिर्फ दो डिस्ट्रिक्ट से ही आपको ऑलमोस्ट बहुत सारे क्वेश्चंस को आपको देखने को एग्जाम में मिलेगा। तो एटलीस्ट ये सारा का सारा क्वेश्चन देख कर ही जाइएगा, जिससे आपका एग्जाम अच्छा हो, जिसका भी एग्जाम है जिन जिन बच्चे को, ठीक है। तो आज हम देखेंगे पार्ट टू NAGAON डिस्ट्रिक्ट का पार्ट टू देखेंगे और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन से फोर्टी फाइव तक देखेंगे कि कहाँ तक संभव हो सकता है। और सारा का सारा कितना है, कैरी वन मार्क्स ही होता है, इसीलिए जितने भी वन मार्क्स का क्वेश्चन है एटलीस्ट हम उस पर ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन पर हम लोग देखेंगे, चलिए देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन दिया हुआ है कि find the H C F of six seventy two and one twenty. तो इसका क्या निकालना है, एच सी एफ निकालना है। तो एच सी एफ कैसे निकाले, कोई भी मेथड से आप निकाल सकते हैं, ऐसा कुछ मेथड नहीं दिया है, तो आप प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड ही लगा दीजिए। तो देखिए सिक्स का अगर प्राइम फैक्टराइजेशन कीजिएगा, फैक्टर कीजिएगा तो क्या निकलेगा, two into three into one निकलेगा, यही निकलेगा, थ्री इंटू सिक्स हो जाता है। उसी तरह सेवेंटी टू का अगर फैक्टराइज कीजिएगा तो क्या निकलेगा, two into two into two into three into three. देखिए मैं एलसीएम नहीं ले रहा, एलसीएम आप खुद ले लीजिएगा, ठीक है। मैं डायरेक्ट उसका फैक्टर लिख रहा हूँ, तो जिसके कारण आप डायरेक्ट में देख सकते हैं। उसी तरह वन ट्वेंटी का देखिए, वन ट्वेंटी का होता है फैक्टर वह two into two into two into three into five into one. तो ये सब आपका फैक्टर है। और ये ये फैक्टर कैसे निकला है, तो एलसीएम लेकर फैक्टर निकला गया है। तो मैं डायरेक्ट फैक्टर को लिख रहा हूँ। एलसीएम कैसे लिया जाता है आपको पता है, सिक्स है तो सिक्स को ऐसे टू इंटू थ्री, फिर थ्री से लिया वन। उसी तरह सेवेंटी टू को इस तरह आप लीजिए, उसी तरह वन ट्वेंटी को भी आप ऐसे करके लेकर देखिए, तो यही फैक्टर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो मैं डायरेक्ट फैक्टर लेकर दिखा रहा हूँ। तो आप फैक्टर में क्या होता है, एच सी एफ निकालना है, राइट। एच सी एफ में क्या होता है कि जितने भी कॉमन्स नंबर होता है, कॉमन नंबर को हमको लिखना पड़ता है। देखिए पहला है क्या, ये टू, ये टू क्या है, कॉमन है, तो एक बार ये कॉमन है तो टू लिख लीजिए। अब देखिए यहाँ पर थ्री है, इधर थ्री है क्या, हाँ यहाँ पर देखिए थ्री है, इधर भी थ्री है, तो ये हमारा थ्री भी कॉमन आ गया। इधर वन तो सब में है तो वन भी कॉमन आ जाएगा। अब मल्टीप्लाई करते हैं, two into three six, six into one six, तो हमारा जो एच सी एफ होगा, तो H C F, therefore the H C F, H C F of six seventy two and one twenty is six. तो हमारा एच सी एफ क्या निकल के आ गया, सिक्स निकल के आ गया। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का जो आपका आंसर है ये आपको निकल के आ गया सिक्स, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू पे। ट्वेंटी टू पर क्या दिया हुआ है, find the value of, find the value निकालना है ट्वेंटी टू। यहाँ पर मैं दिखा रहा हूँ, देखिए ट्वेंटी टू का क्या दिया हुआ है, वैल्यू निकालना है वन बाई टू का पावर माइनस में फाइव है, ये दिया हुआ है। अब देखिए किसी भी नंबर को ऊपर माइनस लेगा तो उसका नंबर को अगर उलट दिया जाए, रेसिप्रोकल कर दिया जाए, तो वो माइनस जो है प्लस में चेंज हो जाता है। तो टू को अगर हम ऊपर जाए नीचे वन लिख दे तो ये प्लस में हो जाएगा, है ना। तो टू का पावर नीचे में वन है, उसका कोई वैल्यू होता नहीं है, इसलिए मैं टू का पावर डायरेक्ट फाइव लिख सकता हूँ, लिख सकता हूँ। अब देखिए टू का पावर फाइव लिख दिया, अब टू कितना टाइम्स लिखना है, फाइव टाइम्स लिखना है, तो two into two into two into two into two, मैं डायरेक्ट आंसर लिख सकता था, बट आपको दिखाना चाह रहा हूँ कि कैसे आ रहा है। तो देखिए टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू जा थर्टी टू, तो ये हो गया थर्टी टू और इसका आंसर क्या हो जाएगा थर्टी टू। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू भी आपका सॉल्व हो गया। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देखते हैं क्या दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री में देखिए क्या दिया है, one on comparing the ratio A by A one by A two, B one by B two and C one by C two, find out whether the given pair of linear equation in consistent and और इनकॉन्सिस्टेंट। मतलब कौन सा कॉन्सिस्टेंट है और कौन सा इनकॉन्सिस्टेंट है, हमें इस नंबर को निकालना है। ठीक है, और इस नंबर को कैसे निकालना है, तो A one A by A two करके, B one by B two करके, C one by C two करके, ऐसे करके हमें निकाल कर वैल्यू आउट निकालना है। ठीक है, ये हमें दिया हुआ है। तो यहाँ पर देखिए नंबर्स है ट्वेंटी थ्री से पहले लिख देता हूँ, और जो नंबर्स दिया हुआ है थ्री एक्स प्लस में टू वाई और इक्वल टू फाइव, तो और दूसरा दिया हुआ है two x minus three y equal to seven, तो दूसरा बार लिख सकता हूँ two three x plus two y minus में फाइव इक्वल टू जीरो, और ये लिख सकता हूँ two x minus three y minus seven equal to zero, ये लिख लिया। अब देखिए ए वन का वैल्यू हमारा पास थ्री है और बी वन का वैल्यू हमारा पास टू है और सी वन का वैल्यू हमारा पास माइनस में फाइव है। ठीक, उसी तरह ए टू का वैल्यू हमारा पास टू है, बी टू का वैल्यू हमारा पास माइनस में थ्री और सी टू का जो वैल्यू है वो माइनस में सेवन है। ये हमारा पास गिवन में दिया हुआ है। ठीक है, अब हमें ये निकालना है क्या ये जो नंबर्स है ये कॉन्सिस्टेंट है या इनकॉन्सिस्टेंट है। तो सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि कॉन्सिस्टेंट क्या होता है और इनकॉन्सिस्टेंट क्या होता है। ठीक है, तो ये आपको अगर वैल्यू पता है तो देखिए कॉन्सिस्टेंट में क्या होता है, यहाँ से मैं दिखा रहा हूँ कॉन्सिस्टेंट क्या होता है। यहाँ पर देख लेते हैं कॉन्सिस्टेंट। कॉन्सिस्टेंट जब भी आपका वैल्यू देगा तो वो जो वैल्यू आ जाता है आपका, ये आता है A one by A two equal to B one by B two equal to C one by C two. ये जो वैल्यू है इसको बोलता है हम लोग कॉन्सिस्टेंट। अगर ये नहीं है तो ये उससे हो जाएगा इनकॉन्सिस्टेंट। तो क्या ये वैल्यू है बैठा कर देते, क्या तीनों इक्वल है, तीनों जो नंबर से तीनों इक्वल है? अगर इक्वल है तो कॉन्सिस्टेंट होगा, अगर इक्वल नहीं है तो इनकॉन्सिस्टेंट हो जाएगा। तो चलिए बैठाते हैं। देखिए ए वन का जो वैल्यू है यहाँ पर दिख रहा है आपको, ए वन का जो वैल्यू है वो थ्री है तो थ्री डाल दिया। ए टू का जो वैल्यू है वो टू है इक्वल टू बी वन का जो वैल्यू है वो टू है और बी टू का जो वैल्यू है माइनस में थ्री है सी वन का जो वैल्यू है माइनस में फाइव है और सी टू का जो वैल्यू है माइनस में सेवन है, माइनस माइनस कैंसिल। तो क्या ये तीनों इक्वल है? तो बोलेगा नहीं, ये तो इक्वल नहीं है, ये भी इक्वल नहीं। तो क्या ये कॉन्सिस्टेंट होगा? तो बोलेगा नहीं, ये इनकॉन्सिस्टेंट है। तो क्या होगा ये, ये दिस नंबर, दिस इक्वेशन, या फिर देयरफॉर ऐसे करके लिख सकते हैं, देयरफॉर, ठीक है, देयरफॉर द गिवन पेयर, ऐसे लिखे, the given pair of linear equation is inconsistent, ठीक है, और ये क्या हो गया, इनको ये आंसर हो गया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर 24 को देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 24 में क्या दिया हुआ है इसे हम लोग अभी देख लेते हैं और उसी हिसाब से बनाते हैं। देखिए क्वेश्चन दिया है the length of the edge of cube is 1.2 centimetre, find the value. यानी फाइंड द वैल्यू का मतलब होता है इसका वॉल्यूम निकालना है, ठीक है। फाइंड द वॉल्यूम होगा, वैल्यू नहीं है, फाइंड द वॉल्यूम. क्यों वॉल्यूम मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि नीचे में देखिए आयतन लिखा हुआ है, तो आयतन का मतलब होता है वॉल्यूम, ठीक है। तो आयतन जब भी आपको दिया तो इसका मतलब ये होता है वॉल्यूम, तो ये वैल्यू नहीं वॉल्यूम को बात कर रहा है। तो देखिए सबसे पहले क्वेश्चन ने दिया हुआ है द लेंथ दिया हुआ है, तो मतलब लेंथ मतलब क्यूब को एक क्यूब का लेंथ दे, तो इसका मतलब ए का वैल्यू हमें दिया हुआ 1.2 सेंटीमीटर लेंथ मिल गया। अब वॉल्यूम ऑफ क्यूब क्या होता है, तो यहाँ पर हम लिख सकता है वॉल्यूम ऑफ क्यूब ये होता है ए क्यूब, ये होता है। अब volume of cube A cube हो गया तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये हो रहा है कि ए का वैल्यू कितना है हमारे पास 1.2 सेंटीमीटर का क्यूब है, तो 1.2 यानी 1.2 इंटू 1.2 इंटू 1.2 और ये सेंटीमीटर का क्यूब। तो 12 का जो क्यूब कितना होता है ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो 12 का क्यूब निकालेगा तो निकलेगा 1728 सेंटीमीटर में क्यूब। अब देखिए पॉइंट कितना नंबर के बाद है, एक, इसका बाद एक, इसका एक, मतलब टोटल 3 नंबर्स के बाद पॉइंट है। तो ये 3 नंबर्स, एक, 1 2 3, 3 नंबर्स के बाद एक पॉइंट दे दीजिए और यही आपका क्या हो जाएगा, वॉल्यूम ऑफ क्यूब हो जाएगा और ये आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 24 हो गया आपका कंप्लीट। चलिए क्वेश्चन नंबर 25 देखते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर 25 देखिए, क्वेश्चन नंबर 25 क्या दिया हुआ है, if one is one of the zeros, मतलब जी वन जीरो दिया हुआ है कितना, one, x equal to x का वैल्यू मतलब दे दिया एक्स इक्वल टू वन दे दिया, एक वन जीरो का मतलब one, x equal to one. Then the polynomial x square plus x plus k equal to find the value of k क्या होगा। तो देखिए यहाँ पर हमें निकालना है x square plus x plus में के इक्वल टू जीरो है, तो यहाँ पर हमें के का वैल्यू नहीं, तो एक्स का वैल्यू कितना दिया वन, वन का स्क्वायर कर दीजिए, फिर वन दे दीजिए प्लस में के दे दीजिए इक्वल टू जीरो।
वन का square one plus one plus k equal to zero, तो वो कितना हो जाएगा टू प्लस में के इक्वल टू जीरो। तो टू को इस साइड भेज दे तो क्या हो जाएगा k equal to minus two, और ये हमारा के का वैल्यू क्या आ जाएगा तो माइनस में टू आ जाएगा। और इधर भेज यहाँ पर हम लिख सकते हैं एक चीज़, क्या लिख सकते हैं, therefore the value of k is minus two, और ये इसको आंसर लिख सकते हैं। ठीक है, तो इसको आपको समझ गए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स चलते हैं, देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स में देखिए क्या दिया हुआ है कि if the graph of polynomials y equal to f x the intersect x axis, x axis को इंटरसेक्ट कर रहा है। मतलब देखिए एक नंबर है, ऐसे करके मैं ग्राफ बना देता हूँ, और इंटरसेक्ट किसको कर रहा है, एक्स एक्सिस को कर रहा है, तो एक्स है एक्स एक्सिस कर रहा है, इंटरसेक्ट कर रहा है और भी कहाँ टू पॉइंट्स में कर रहा है। तो एक मान लीजिए एक एक्स यहाँ से करके जा रहा है, ऐसे करके इंटरसेक्ट कर रहा है, ठीक है, टू पॉइंट्स का। Then the number of zero, तो जितना भी नंबर को इंटरसेक्ट करेगा, टू पॉइंट्स पर इंटरसेक्ट करेगा, तो उसका जो जीरोस होगा वो कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। तो जीरो इक्वल टू लिख सकते हैं, zeros equal to two, two zeros हो जाएगा। जितना कटेगा उतना जीरो होगा, एक यहाँ पर कट रहा है और एक यहाँ कट रहा है, तो कितना जीरो हो गया, टू जीरोस, ठीक है। और कटेगा तो और भी जीरोस हो सकता है, तो zero equal to two. Next question number twenty seven में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन देखिए, ऑलरेडी क्वेश्चन ऑलरेडी पूछा गया है गोलाघाट डिस्ट्रिक्ट में, ये फिर से रिपीट हुआ है क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन जो क्वेश्चन नंबर है वो रिपीटेड क्वेश्चन है, ये question as it is question पूछा गया है, ठीक है। तो इसको आप स्टार मार लीजिए क्योंकि ये टू टाइम्स आ चुका है। Find the sum of the first hundred positive integer. तो सम पूछ रहा है, तो मैं आप लोग को याद होगा एस एन का फार्मूला होता है N by two, N by two और ये हो जाएगा two a plus n minus one into में डी, और ये है एस एन का फार्मूला है, ठीक है। तो एस एन का फार्मूला लगा दीजिए, आपको निकल देखिए, तो एस एन का फार्मूला तो एन, एन कितना टर्म दिया है हंड्रेड, तो हंड्रेड बाय हो गया और ये नीचे टू हो गया। और यहाँ पर देखिए टू ए फर्स्ट टर्म क्या हो जाएगा, फर्स्ट टर्म देखिए वन से लेकर हंड्रेड तक में फर्स्ट टर्म क्या हो जाएगा one two three dot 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 hundred तक जाना है, तो फर्स्ट टर्म ये वन हो जाएगा, तो two into one plus n का वैल्यू हंड्रेड है तो हंड्रेड माइनस वन और डी कितना डिफरेंस कितना हो जाएगा, सबका डिफरेंस वन होगा, ठीक है। तो ये टू से कट गया, ये फिफ्टी टाइम्स, तो ये फिफ्टी हो गया, ये हो गया टू प्लस हंड्रेड में से वन गया तो नाइन्टी नाइन, नाइन्टी नाइन से वन मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन्टी नाइन ही होगा, राइट। इसके बाद देखिए फिफ्टी और इंटू में ninety nine plus two one zero one, तो यहाँ पर मल्टीप्लाई कीजिएगा तो फाइव इंटू वन फाइव और फिर फाइव इंटू वन फाइव और ये जीरो का इधर जीरो, तो ये हमारा जो होगा सम जो होगा एस एन जो होता है वो कितना हो गया फाइव जीरो फाइव जीरो। तो ये हमारा क्या हो गया आंसर। ये क्वेश्चन ऑलरेडी पूछा गया है तो आप इसको स्टार लगा सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट देख, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट में क्या दिया हुआ है, Write down the condition, write down the condition to get the infinity many solution for a given pair of linear equation. ये जो इक्वेशन दिया हुआ है इसका हमें क्या निकालना है, गेट इन्फिनिटी मैनी सॉल्यूशन निकालना है। देखिए इन्फिनिटी मैनी सॉल्यूशन का कुछ होता नहीं, एक फार्मूला से जो आपको हमेशा याद रखना चाहिए। Infinity many solution A one by A two equal to B one by B two equal to C one by C two, और ये है आपका इन्फिनिटी मैनी सॉल्यूशन। ये क्वेश्चन नंबर 28 है। चलिए क्वेश्चन नंबर 21 9 पर हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 29 में क्या दिया, fill in the blanks all dash triangles are similar. तो, तो इसमें देखिए जितना भी इस ट्रायंगल्स होता है वो सिमिलर कब होता है, ये इक्वलेटर ट्रायंगल में होता है, और यही इसका आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 30 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 30 क्या है, देखिए क्वेश्चन नंबर 30 में if sine theta minus cos theta equal to zero then find the value of zero. तो देखिए sine theta minus cos theta ये जीरो, ये किस कंडीशन में जीरो होता है, तो ये याद रखिएगा कभी भी। इसको अगर ऐसे कर दे साइन थीटा माइनस है तो उस साइड जाएगा तो क्या हो जाएगा कोस थीटा, तो ये दोनों कब इक्वल होता है, कभी भी कोई भी सेक्शन जैसे साइन थीटा कोस थीटा हो गया या फिर टेन थीटा कोट थीटा हो गया, सेक थीटा कोस थीटा हो गया, ये सारा का सारा जब भी इक्वल का वैल्यू आ जाए तो थीटा का वैल्यू ऑलवेज को होता है 45 डिग्री होता है, क्योंकि 45 डिग्री पर ही साइन कोस इक्वल होता है। एक फिर से आपको हो जाएगा टेन थीटा इक्वल टू होता है कोट थीटा, ये भी 45 पर होता है, और सेक थीटा इक्वल टू होता है कोसेक थीटा। ये सारा का सारा जो इक्वल होता है ओनली ऑन 45 डिग्री पर ही इक्वल होता है। Sine cos, tan cot and sec cosec, ये तीन कंडीशन आपको याद होना चाहिए। ये तीनों ही कंडीशन कब इक्वल होता है, ये थीटा 45 होता है। अब देखिए कैसे होता है, अब देखिए इस पर ही हम अगर निकालते हैं क्वेश्चन नंबर, अगर आपको प्रूफ करना है, वेरीफाई करना है, तो देखिए sine theta minus cosec theta equal to zero, तो थीटा के वैल्यू अगर हम 45 रखते हैं तो साइन 45 हो जाएगा और माइनस कोस 45 हो जाएगा, है ना, कोस 45 हो जाएगा और इक्वल टू जीरो। तो यहाँ पर साइन 45 कितना होता है, वन बाई रूट टू और minus one by root two और minus one by root two equal to, तो यहाँ पर देखिए वन बाई रूट से वन बाई रूट टू कैंसिल हो जाएगा तो कितना होगा जीरो, और ये भी हो गया जीरो, तो दोनों क्या हो गया वेरीफाइड हो गया कि नहीं, तो left hand side equal to right है, तो थीटा का वैल्यू कब हो जाएगा 45, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 31। क्वेश्चन नंबर 31 में देखिए क्या दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर 31 में दिया हुआ है find the discriminant of the quadratic equation two x square minus four x plus three equal to zero. तो डिस्क्रिमिनेंट निकालना है, और डिस्क्रिमिनेंट का फॉर्मूला क्या होता है, डी इक्वल टू होता है discri D means discriminant, discriminant equal to होता है b square minus four a c equal to zero. ये हो गया डिस्क्रिमिनेंट का फार्मूला। आप देखिए ये फार्मूला बहुत सारा ही हो जाता है, इसी को हम लोग बोलते हैं two equal roots equal two equal roots real roots.
ठीक है, टू इक्वल रियल रूट्स इसी को हम लोग बोलते हैं। तो देखिए बी स्क्वायर, बी स्क्वायर का मतलब हो जाएगा, यहाँ पर मैं लिख भी देता हूँ, यहाँ पर देखिए टू एक्स स्क्वायर माइनस में फोर एक्स प्लस में थ्री इक्वल टू जीरो। तो ए का वैल्यू आ गया यहाँ पर टू और बी इक्वल टू हो गया माइनस में फोर और सी इक्वल टू हो गया थ्री। इस पर बैठा देते हैं D equal to B square minus four A C equal B square minus four A C equal to zero. इस पर बैठाने पर क्या हो जाएगा, बी का वैल्यू कितना माइनस फोर, माइनस फोर का स्क्वायर माइनस फोर, ए का वैल्यू कितना है टू और सी का वैल्यू हो जाएगा आपका थ्री। तो यहाँ पर देखिए कितना आ जाएगा, ये आपको जीरो नहीं भी देने से आपको चलेगा, ठीक है। तो फोर का स्क्वायर सिक्सटीन माइनस चार दूना आठ और थ्री चौबीस, ये हो जाएगा ट्वेंटी फोर और ये हो जाएगा माइनस में एट, कितना आ गया माइनस एट, और यही हमारा हो गया आंसर। तो डिस्क्रिमिनेंट कभी भी दे तो ये आपको जीरो लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ता है, ठीक है, जीरो नहीं भी चाहिए। बाकी आप यहाँ पर यहाँ से भी जीरो हटा देता हूँ। तो B square minus four A C से भी आप लगा सकते हैं और इसका डिस्क्रिमिनेंट कितना आ जाएगा, discriminant equal to minus eight, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी टू देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू में क्या दिया, अब क्वेश्चन नंबर थर्टी टू तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है ना, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू क्या दिया हुआ है, find the value of nine tan square sixty. तो ये देखिए nine tan square sixty degree minus nine sec square sixty degree. अब यहाँ से देखिए दोनों जगह से नाइन अगर मैं कॉमन ले लूँ तो क्या बचेगा, टेन स्क्वायर सिक्सटी डिग्री और सेक स्क्वायर सिक्सटी डिग्री। यहाँ सिक्सटी डिग्री या सिक्सटी डिग्री सेम है तो हमें यहाँ डिग्री से कंफ्यूज नहीं होना है, यहाँ पर कुछ भी हो जाए बस दोनों जगह सेम होना चाहिए। अगर दोनों जगह सेम है इसका मतलब थीटा है, वो थीटा कुछ आपको चेंज करके दिया, आपको कंफ्यूज करने के लिए दिया। तो सिक्सटी डिग्री को देख कर घबराना नहीं है, दोनों जगह पर सेम ही है तो मतलब वो थीटा है या फिर ए है। तो यहाँ पर देखिए tan square theta minus sec square theta equal to one होता है, तो इक्वल इसका वैल्यू क्या आएगा, इस पूरे का वैल्यू आ गया वन, नाइन इंटू वन क्या होगा, नाइन इंटू वन अगर हम देखें तो वो क्या हो जाएगा नाइन होता है, और यही हमारा क्या हो गया आंसर हो गया। तो ठीक है, तो नाइन ही इसका क्या हो जाएगा आंसर। चलिए नेक्स्ट थर्टी टू देखेंगे हम लोग, क्वेश्चन नंबर थर्टी।